हलो कैसे हो आप सब वेलकम मैक टू फिलमी मिलमी सब को बदला लेगा रे आप नहीं छोड़ेगा किसी को बॉलीवूड से टॉलीवूड टॉलीवूड से हॉलीवूड और हॉलीवूड से वर्ल्ल सिनेमा सब को धोडा लेगा मा कीचू जब से गैंक्स ओवासिफूर देखा है तब से यह टायलोग बोलने का थाब उनको फाइनली आज बोल दिया तो वस हमारे साथ यह ही बने रही है शुरू करते हैं बीना किसी चुतियापा के आज बात करूँगो वन अब दा वेस्ट फिल्म एवर मेड 1958 में रिलेज होई अलफर्ड हिचकॉक के यह फिल्म मिस्ट्री थिल्लर है जिसके लिए हिचकॉक जाना जाते हैं दो घंटे आठ मिनट के यह फिल्म हर मायने में बहुत बहुत खास है यहां तक कि उस जवाने के अगर बात करें इंडियन फिल्म की क्वालिटी देखें तो बिल्कुल भी आज सपास नहीं थी टेकनोलोजी कम होने के बावजोद भी हिचकॉक ने सारी दुनिया को हैरान कर दिया था और आज भी बड़े बड़े फिल्मेकर इनके सामने सर जुकाते हैं यह फिल्म एक नॉवल बेस्ट स्क्रिन प्ले लिखा है अलेक आफ्वर्फल सैमियल टेलर ने जो की टॉफ लेवल का है वाई सहाव स्क्रिन प्ले क्या होता है या फिल्म देखो पता चलेगा यह एक औल्टाइम मास्टर पिस फिल्म है सिनमाटोग्राफिक किया है रौवर्ट वर्क ने और इनका काम भी टॉफ लेवल का है एडिटिंग किया है जौर्ज टॉमासीनी ने इनका भी एक नमबर का काम है सबसे ज्यादा इस फिल्म में आपका ध्यान खेचे का एक्टर जेम्स स्टिवर्ट और एक्टरेस कीम नौवक इस फिल्म का भी कई फिल्म स्कूल में स्क्रिनिंग होती है खास बात यह है कि हिसको की केरियर का सबसे बड़ी फिल्म थी और अवोर्ड भी कई मिलें इस फिल्म को यहां तक की आउसकर तक भी एंड्री मारी थी वहीं पर IMD rating इसे मिलें 8.3.10 में से जो की बहुत ही टॉफ लेवल का जाईए और आज ही इस फिल्म को देख डाली यह बहुत मज़े आने वाला है अगर भाई सब अब तक इस फिल्म को नहीं देखा है तो काहे को यहार आप बोलते हो कि मैं बहुत फिल्में देखता हूँ तो मेरे ख्याल से आपको यह फिल्म देखने चाहिए at least one time तो बस आज के लिए इतना ही उमीद करता हूँ कि यह वीडियो आप लोको पसंद आया है पसंद आया है तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजेगा मिल देख नई वीडियो में तब तक लिवाई धन्यवबाद जहां पर आप लाइफ को इंजॉय करते रहिए